वाहिगुची का खालसा वाहिगुची की फते पंजाबी ओडी बुक सुन रहे सारे सरोतियानों मेरे मरंदर कौर वरलों प्यार परी साच्छी अकार मर्जीवडा जसवंत सेंग खालडा पाग दूज़ा 1975 दी एमर्जेंसी जसवंत लोकां दी पलाईली का मकारदा रहा आते पंजाब ते खास तौर ते सिख केंदरी सरकार नाल उलजदे गए देश पार विच केंदरी सरकार दियां तानना शाही नीतियां दा विरोध होन लगा जस विच सब तों उच्ची अवाज पंजाब दे अकाली डाल दी सी जून 1975 विच पारत दी प्रदान मंत्री ते कांगरस दी आगू इंदरा गांधी नू चोना विच हेरा फेरी दे इलजाम तहत दोशी ठहराया गया उन्हें अपनी सरकार नू बचोन ते अपने खिलाफ छड़ी देश व्यापी लेर नू दबोन दे इरादे नाल देश विच एमरजेंसी लादती जस नाल पारती सविदान नकारा होके रह गया तकरीबन दो साल उन्हें डमन कारी राज चलाया नागरी की आजादी पासे कारदती गई सियासी विरोधी सीखां पिछे डाक दते गए सैंसर शिप लाके पत्तर कारी ते पाबंदियां लादती गईयां ते हर किसम दे सियासी विरोध ते रोक लादती गई पर पंजाब विच अकाली आगुआ ने इंद्रा गांदी दे तान्ना शाही रवये खिलाफ रोस मुजारे जारी रखे नतिजे वजो उना नू बिना मुकदमा चलाय जीला विच डाक दता गया हुकम अदूली दे इल्जाम तहत सरकार ने चाली हजारतों वद अकालिया नू कैद कार लिया सरकार ने मीडिये विच सिखा नू शरारती ते वाखवादी आंसर कैके बदनाम किता खालडे पिंड़ देवी किनने ही सिख गिरफतार कार लिते गई पहली वार जिस वंतने अकाली दाल दी जथे बंदक ताकत नू सलाया जिस अहंसक टांग नाल अकाली दाल ने इंडरा गांधी दी तान्ना शाही नू वंगार्या सी देश दा होर कोई वी सियासी दाल अकालिया दा मुकाबला नहीं सी कार सक्या आखिर अकाली दाल सने दर्जन्तों वद स्यासी पार्टियां दे गाठ जोड जन्ता पार्टी ने 1977 दियां चोणा विच कांगरस नुँ हरा दता ते केंदर विच अपनी सरकार बनाले इस समय दोरान अकाली दाल दे नीती काड़िया ने स्ताई तों 29 अक्टूबर 1970 नुँ पार्टी दे लुद्याने विच होए आम इजलास विच अनांदपुर साहिब मते दा दाइरा होर खुला कार दता इस इजलास विच एक लक्टों वदबंदे शामलसान मता सत्ता दे विकेंदरी करन दे मुद्दे नाल शुरू होया जस्वन्त नुँ आस सी के इंदरा गांदी दे तना शाही नजाम नुँ हटा के सत्ता विच आया जम्हूरी पार्टियां दा गठ जोड अपने वादे पूरे करेगा इना वादियां विच जम्हूरी असूलां दी काइमी सत्ता दा विकेंदरी करन आर्थिक तोर ते पच्छडे लोकां ते तियान केंदरित करना अते सारे लोकां दे मौलिक अधकारां दा सनमान भाल करना वगेरा शामलसान जस्वन्त नू बड़ी निराशा हुई जदों गठ जोड सरकार दे परदान मंतरी मुरार जी दिसाई ने साफ एलान कार बता कि यहो ताक्ता दी वांड़ दे मामले बाबत सविदान विच किसे किसम दी सोध बारे कोई तजवीज नू परवान नहीं कारन गे अकाली सरकार वी नमे रुख नाल एक सुरहुंदी दसी एहे आपने सियासी पाईवाडा नाल सबंद विगाड़ना नहीं चोंदी सी जीना नू खुद मुक्तियारी ते सत्ता दा विकेंद्री करन वर्गे शाब्दा दे उचारन तों ही गुर्ये सी अकाली दल असूल छिक के टांग के कुर्सी नू चिंबड़ गया सी सिख जेडे मुल्क दी सेवा कार्ण विच हमेशा अगे रहे जेडे हमेशा मनुखी हकां दी राखी दे अलंबरदार बने जेडे नेकी ते बदी लोकां दी प्रभु सत्ता ते राज सत्ता अजादी ते ताना शाही विचाले संग अश्विच हमेशा मोरी रहे जिना किनियां ही पीडियां दे कौमी अपमान ते गुलामी दा बदला लेया माँ पोए नू ताडवियां दे जबर दे जुले तों आजाद करवाया नेकी ते अजमत दी मसाल काइम कीती सुबे दियां ओन वालियां पीडियां लेई शान दार ते आजाद विरास्त काइम कीती जिना करके पंजाब नू फोजियां दा मुल्क आख्या जान लगगा जिडे विदेशी ताडवी आठ सो सालां तो पारत दी सरजमीन नू रोंद दे रहे सन उना अग्गे हिकडा के मुकाबला कार दे रहे उत्री पारत दे खास करके पंजाब दे लोग उना सिखां दे सदा रिनी रैन गे हरीराम गुप्ता नामी इतिहास कार उकसाहट 1978 विच जसवन्त पच्ची कु सालदा सी जो दो ऐसी कटना वापरी जिने पंजाब हिला के राख दता ते बहुत सारे सिख नौजवाना दी जिन्दगी ही बदल दती 13 अप्रेल 1978 नू इक सो कु सिखां दे जथे ने संत निरंकारी फरके दे मुखी गुर बचन सिंग दे समागम दा शांत मैं विरोध करन दा फैंसला किता इस तो पहला अपने समागमा दोरान खोती निरंकारियां ने गुरु गरंत साहिद दी शाम दे खिलाफ मन्दे शब्द वरते सान सिखां दे जथे ते हथे आरबंद निरंकारियां ने गोली चला दती इस गोली बारी विच सिख आगू पाई फौजा सिंग सने तेरा सिख मारे गए ते अठतर जखमी हो गए एह साब कोज सिखी दा तुरा मन्ने जान दे शहर अमरे सर विच होया ते होया वी दरबार साहिद दे नेडे जिथे वड़ी गिंती विच सिख संगता विसाखी दा दिहाडा मना रहिया सान विरोध कर्णवालियां दी मदत लई बोड़न दी बजाए पुलस ने उना ते अत्रू गैस दे गोले दागे सरकार ने ए वैशी कारा कर्णवालियां दी पेठ था पड़ी ते ना ता निरंकारी कातलां दे खिलाफ कोई कारवाई कीती गई ते ना ही उना दे मुखी थे 25 संबर 1978 नू एहो जैही ही एक होर कटना कानपुर विच वापरी जित्थे निरंकारियां विरुद शांती पुरन रोस मुझारा कार रहे सिखा उपर पुलस ने गोली चला दती इस हिंसा विच तेरा सिख मारे गए ते सत्तर तों जादा जखमी हो गए इस जुरम दीवी के इंदरी सरकार ने किसे नू कोई सजा नहीं दती नतिजे वजो सारे पंजाब नू सदमा पुजिया सिखा दे हर्दे विलुंद्रे गये ते उना दे मना अंदर रोस पार गया गुरु ग्रंथ साहिब ते हमला ना सरफ उना दी पच्छान अते तरम ते बलकी उना दी होंद ते ही हमला सि एहे कटनावा नंगा चिट्टा एलान सान के सिख अपने तरम ते होंवाले हमले खलाफ शांती पुरन टांग नाल वी रोज परगट नहीं कार साकदे पारत विच सिखी सुरख्यत नहीं सी जस्वंत ते प्रवार दे सारे जी पक्के सिख सान, जिनानो गुरु गुरंत साहिप जान तों वी वद प्यारे सान टब्बर दा हर जी रोजानना बड़ी शर्दा नाल पाठ कारदा सी हर दवाली वाले दिन उनादे कारबकाई दा खांड पाठ हुंदा सी ते एहे परंपरा पीडियां तों चल्ली आरही सी जस्वंत दा अपनावी गुर्बानी दे शब्दा नाल पूरा लगाओ सी सो जस्वंत एदा सारा परवार पिंडवाले पूरा पंजाब ते पंजाबों बाहर वासदे सिख रोज कारही सिखांदे पमान ते कतला कारण मनों बड़े दुखी सांग अप्रेल ते स्तंबर दियां एना कट नावा ने जस्वंत दे मानते बहुत डुंगा असर कीता हुन एनू अनांधपुर साहिब दे मते विच सिख पांथ दी राखी दी जरूरत वाला नुक्ता समझ आया एदे मान विच पंजाब दे नाल नाल सिखां दे उना बांड दे दिकारां दी राखी ले सनमान पैदा हो गया जिना दावादा पैली पारसरकार ने उना नाल कीता सी इस संगर्श नू उना पंजाबी नौजवाना दी हम दर्दी ते समर्थन वी हासल हो गया जेडे पैला खबे पक्खी लहर नाल जुडे होए सन उना नू एहसास होया की पंजाब नू एदे बंडे हिससे तो इसलिए महरूम रख्या जा रहा है क्योंकि इस विच बहु गिंटी सिखा दी है जे पंजाब विच बराबरी ते इंसाफ चाहिदा है ता एहे पैला मुहाज है जिस ते लड़ना होवेगा जीवन साथ 1989 विच पंजाब स्टूडेंट्स यूनियन दियां सरगर्मियां दुरान जस्वन्त दी मुलाकात खालसा कालज अमरे सरदे विदियार थी आगूगूर पजन सिंग नाल होई जड़ा ओदे तो आठ साल छोटा सी उन्हों प्यार नाल पेज केहा जान्दा सी जासते पेज दी स्वर एकदा मिल गई ते ओहो एक दुझे नू प्रामा वांग मिलन लगे ओहो समागम कारके विदियार्थियां नू आले दो आले फैली बे इंसाफी नू वंगारन ले परेद दे पेज दी वड़ी पैन सी परमजीत कोर जड़ी अपने कालज विच्च समाजवादी विदियार्थि जथे बंदी दी आगू सी ओदे कोल पंजाबी युनिवरस्टी दी पंजाबी पाशाली डिग्री सी ते हुण ओहो गुरु नानक देव युनिवरस्टी दे लाइबरेरी साइंस विपाग दी विदियार्थन सी पेज नू लगगा कि जसवांत ते परमजीत दी बड़ी वदिया जोड़ी बनेगी उने इस बाबत दोवा नाल कई वार वखरियां वखरियां गाल कीती पर एना दे मेलतों पहला पेज हाद से दाशिकार हो गया मरंतों पहला उने अपनी खाहश अपने परवारतों इलावा जसवांत ते परमजीत नालवी सांजी कीती पेज दी अंतम अच्छा दा सब ने सतकार कीता सन उन्नी सो क्यासी विच पेंड पांज गराईं खुर्द विखे उनत्ती वरेयां दे जसवांत सिंग दा वया स्ताई वरेयां दी परमजीत कौर नाल होया परमजीत नेडले पिंड पूले दे स्कूल विच प्रोन लगी जदो की जसवांत अपनी पंचायत सकत्तर दी नोकरी दे नाल नाल अपने पिता दा हाथ वटों दा रहेंदा पंचायत सकत्तरां दी सूबा पद्री जथे बंदी दी प्रदानगी कारदियां इने नौजवान पारसबा दियां सरगर्मियां वी जारी रखियां एहे जिम्मेवारियां जसवांत नूम मसरूफ रख दियां ते कई वारतां एहे कई कई दन करोंबार रहेंदा एदी गैर हाजवी विच परमजीत खुशी खुशी पिंड दिया जिम्मेवारिया नबोंदी पेज दी सोच बिल्कुल सही सी जसवांत ते परमजीत राल के लोक है तदा काम करन लगे जसवांत नू लगा जिम्मेवारिया परमजीत दे साथ नाल एदी ताकत दुगणी हो गई होगे परमजीत वी आपना योगदान पौन ते अपने लीडर तों कुझ ना कुझ सिखन विच खुशी महसूस कार दी सी संगर्ष मनुखी हित्ता नू परनाई इस जोडी दे खालडे रही देया पंजाब दा अपने बन दे हकान लेई केंद्री सरकार नाल जरोद जोर फाड रहा सी पंजाब दे हकान दी राखे लेई चलेया एह संगर्ष सिख संगर्ष वजों जानिया जान लगगा क्योंकि एदे विच मोरी पूमिका सिख ही नबा रहे सान लेहर दे आगुआ दी मांग सी के अनांदपूर साहिब दा मता मनिया जावे जिस तहत सूबया नू उना दे कुदर्ती सौमिया दी माल की वापस दती जावे ते एदे विच केंद्री सरकार दी कोई दखल अंदाजी ना होगे मते दी मुख मांग पंजाब दे पानिया ते आपना एक्तियार हासल करना सी पंजाब दे 75 फीसद पानी ते नजायज कबजा कारके ते नेरा राही एनू दूजे सूबया नू पेज के केंद्री सरकार को मांतरी रिपेरियन कानून दी उलंगना कार रही सी इस कानून मताबक दर्याई पानी ते पहला हक एदे बेसन काटी विच रैन वाले लोकां दा हुंदा है केंदर दे इस वतीरे कारण खेती बाडी नाल जुड़ी आर्थिकता वाले पंजाव नू मजबूरन पचासी फीसद खेतां दी सिंचाई लई जमीन हेठले पानी दा इस्तिमाल करना पैगिया एसनाल संकट वेले कम ओन वाले जमीन हेठले पानी दा पंडार सुंगडन लगगा पंजाद रियामा दी तरती पंजाव तों एदे कीमती पानिया नू खोके मारुथल बनन दे राहे पादता गया जमीन हेठला पानी कड़न लई इनू वदेरे बिजली ते तेल फूकन लादता जेदे कारके एहे वाता वर्नक समाजिक ते आर्थिक संकट वेच पैगया खेती हुन लाहे वंद तंदा रही नहीं सी गया इस नाल किसान कदे ना लथन वाले करजे हेट दब्बे जान लगे मते विच ए वी कहा गया सी के सान उन्नी सो छ्याट विच तक्के नाल करारे गए हिंदी बोल दे पंजाबी इलाके पंजाब नू वापस मोडे जान इना विच केंदरी शाषत चंडीगर दा इलाका वी शामल सी जड़ा पंजाब दे तक्रीबन पंजाब पिंडा नू उजाड के बनाया गया सी होरना गल्ला तो इलावा मता सिखां दी अजाद हस्ती नू मानता देन दी मांगवी कारदा सी क्योंकि पारती सविदान वेच सिखी नू हिंदू तरम दा अंग मन्या जान्दा सी 1980 विच इंदरा गांधी चोना जत्तके सेर पारत दी प्रदान मंत्री बाण गई उने अपनी पहली सरकार दोरान ओदा विरोध करन वाले सिखां ते खास तोर ते अकालियान सबक सिखोन दी पकी तार ले ओह अकालियान पिशली वार अपना चोना विच हारन ले जिम्मे वार समझ दी सी दोवा निरंकारी कांडा विच होए सिखां दे कतलान सरकार वलो नजर अंदाज करन दा सट्टा निरंकारी मुखी गुर्बचन सिंग दे कतल दे रूप विच सामने आया चौवी अपरेल उन्नी सो असी नू गुरू ग्रन साहिब दे बार बार अपमान ते निरंकारियान दी सरकारी राखीतों पके होए शर दालू सिख रंजी सिंग ने गुर्बचन सिंग नू दिल्ली ओदे डेरे विच ही गोली चला के मार दता पामे रंजी सिंग उदों ता पजण विच कामियाब हो गया पर 1983 विच ओहो आप ही पल्स अगे पेश हो गया उन्हों अदाल्त ने उमर कैदी सजा सुनाई कांगरस ने इह वाक्यावर्त के अकाली दालनू सिख अतवादी पार्टी गर्दान के लग थलग कीता ते सिखानू जर्नेल सिंग पिंडरावाले दे थापड़े वाले दैशत गर्दा वज्जों पेश कीता जरनेल सिंग पिंडरा वाले सिख तरम दे बहुत वधिया पर चारक सान जिना दी सक्षियत विच वक्री ही खेच सी उना दे पैरोकार वी बहुत सान उस वेले उहो दमदमी टक साल दे मुखी सान जेडी दस मेश गुरू गोबिंद सिंग जी दे वेलिया तो चाल दी आ रही है उनाने पंजाब दे हित्ता लई का अतक बुराईया जिमें शराब नोशी दाज और तादा जन सी शोशन ते होर गैर एक लाकी मुद्धिया नू खतम करन दा तहिया कार लेया एदे लेई उनाने सिखा नू उना दी मिथी रहत नाल जोड़या जिस विच सिख पछाण काइम रखना शराब सने हर तरादे नशेदा त्याग करना ते और दा सतकार करना शामल सी उनाने सिखी नू अंधरूनी ते बाहरी दोमे तरादे हमलया तो बचोन लई पांथ नू परेरत कीता जर्नेल सिंग पिंडरावालया नू चंता सीके पंजाब नू ओदे पाणियां तो वांजियां करन किसाना नू पूरा मुआवजा ना देन ते शराब नोशी नू उच्छा देन वरगियां सरकारी नीतियां पंजाब नू आर्थक समाजिक ते खलाकी तोर ते कमजोर कारद सिख विरोधी मत्तां दे सरकारी समर्थन नू उख पांथ ते सद्धा हमला समय दे सन। ते पूरी कोशिश दे बावजूद सरकार उना नू खरीद ना सकी। थोड़े जिनने अर्से विच ही लोकां दे मना विच उना दी छोटी उमर दे बावजूद उना लेई शर्दा वरगा सरकार पैदा हो गया। ते लोक उना नू संत पिंडरावाले दे नाम नाल जानन लगे। इंज उना ने पारी लोक हमायत हासल कीती जेदे विच गर्म ख्याली नौजवान वी सान जेदे अपने हकां दी राखी लेई हथियार चुकर नू तियार सान। उनी दनी बहुत सारे सियासी ते सिरकू कतल होये जिना दी जिनमेवारी हथियार बांद सिखां ते प पूरा मसाला सी उना दा जाम सी के निरंकारी मुखी गुर्बचन सिंग ते पंजाब दे हिंदूआं दे कतलां पिछे पिंडरावाले दा हाथ है। बाद विच होये खुलासियां मताबक इस तरह दे कई कतल खुद सरकार करवां दी सी ता की डर ते नफरत दा महौल पैदा करके मीडिया राही सांत पिंडरावाले नू बदनाम कीता जा सके। के इंदर ते सूबे दे सबंदा दे विशे ते गालबाद शुरू होन दी हुन कोई संभावना नहीं सी। इंदरा गांदी दी सरकार ने पंजाब दे महौल नू हिंदू सिख दुफार दा रूप देन लई वर्तिया जदो की असलियत विच एहो जई कोई गाल ही नहीं सी। सिखा नू दैशतगर्द वाखवादी ते मासूमा दे कातल कैके ओहो शैरी वस्तों नू सिखा दी सियासी पार्टी अकाली दाल दे खिलाफ कर्ण विच काम्याब हो गे। मई 1980 दियां असेंबली चोना विच कांगरस ने अकाली दाल नू हरा के पंजाब विच सरकार बना ले। केंदर ते सुबे दो में थाईं कांगरस दी सरकार होन कार के सिखा खिलाफ पर चार सिखरा छोन लगा। अनंदपुर साहिद दे मते दा काली दालना समर्थन कार दे सांत पिंडरा वाले ने मता लागू करंदी मांग कीती जल्दी ही हो सिख लहर दा चेरा बाण के उबरे। हजारां दी गिंती विच पिंडा दे लोग उनानू सुनन ते समर्थर देन लई निकल तोरे। 9 स्तंबर 1989 नू हिंद समाचार गुरूप दे मालक लाला जगत नरायन नू अग्यात बंदियाने गोली चला के मार दता। लाला जगत नरायन पंजाबी हिंदूआं तों अपनी मात पाशा हिंदी कहोन ले जिम्मेवार सी। अपने खबारां दे जरिये उहो अनांधपूर साहिब दे मते नू आर्थक ते समाज सुदार दी दस्ता वेज दर्सों दी बजाए गल्त टांग नाल वाखवादी स्विर कू ते हिंदू विरोधी दस्तन ले जिम्मेवार मनिया जान्दा सी। एहे ओहो चाल सी जिने पंजाब विच हिंदू सिख पाड़े दा पर्म पैदा कीता जेदे नाल फिर केंडरी सरकार नू सिख संगर्ष नू कुछलन दा बहाना मिल गया। ओहो सिख निरंकारी चगडे दा मुख गवावी सी जेडा सिखा दे खिलाफ पोगतिया सी। गुरू गोबिंद सिंग बारे ओदे अपमान जनक शब्दा ने सिखा दा हर्दा वलूंदर के राख दता सी। 20 स्टंबर 1989 सरकार ने दैश्ट गर्दी फेलों ते लाला जगत अन्राइन दे कतल दे इल्जाम हेट संत पिंडरावाडे नू गरफतार कार लिया। इस गरफतारी दे खिलाफ सारा पंजाब गुसे विच उबल उठेया। पारिगंती विच सिखा ने दमदमी टकसाल दे मुख अड़े मैता चौक विच रोज मुजारा कीता जित्थों संत पिंडरावाडे नू गरफतार कीता गया सी। पुलिस ने 11 मुजारा कारिया नू गोडिया मार के हलाक कार दता। 29 स्टंबर 1980 नू दाल खाल सा दे पंज बंदिया ने इंडियन एर लाइन्स दा जहाज अगवा कार लेया जिस विच 111 मुसाफर सवार सन। शिरी नगर तों दली जान वाले इस जहाज नू उहो लहौर लेगे उना ने संत पिंडरावाले दी रहाई दी मांग कीती सारे मुसाफरां ते जहाज दे अमले नू अगवा कारा ने कोई नुकसान ना पुचाया अगवा कारा नू पाकिस्तानी पलस ने गरफतार कार लेय संत पिंडरावाले दी गरफतारी तों एक महिना बाद उना खिलाफ लगे इल्जामा दी पुच्टी कारनवाला कोई सबूत ना मिलन कारके सरकार ने 15 अक्तूबर 1989 उना नू रहा कार दता रहाईतों बाद 1982 विच्ट संताने हो रही तक के शाही खलाफ बकाइदा तोर ते तरम युद मोर्चा लादता हजारादी गंती विच्ट सिख्छा ने उना नाल राल के ना सिर्फ उना दियां मंगांदा समर्थन कीता बल्कि सरकार दे खिलाफ शांती पुरन मुजारे वी कीते अकाली डालने वी पूरी तरह तरम युद मोर्चे विच्चे शमूलियत कार लाई मोर्चे दुरान सिख्छा दे जथे गिरफतारियां दंदे रही दे एडे नाल ही मंगाना मननदी सरकार दी अडीतों तांग आके खाड कु जथे बंदी बबर खालसा ने आजाद मुल्क खालस्तान दी काइमी लई हथे आरबांद संगर्ष छेड़ देता उना दी दलील सी के पारत सिरफ बहुगंती हिंदूआ दे ही राखी कारदा है ते उप महादीप विच सिख्छा दे हाक का सिरफ सिख्छ राज विच ही सलामत रह साक दे हन। खालस्तान दे विचार दी दल खालसा ने वी हमायत कीती पर ओहो इस टीचे दी प्राप्ती लई शांत में टांग अपनाए जान दे पाख विच सिख्छ तनाव वदंते सरकार ने पूरे जोर नाल सिख्छा नू हिंसक ते बे मुहारे लोका वज्जों पेश कीता ते उना आम पारतियां अते पारत दी एकता ते खंडता लई खत्रा दसेया सांत पिंडरा वालेया नू मीडिया ने पारत दा मोरी दोश्मन दसेया ते दोश लाया की ओहो हिंदुआं खिलाफ नफरत दा जहर उगल रहा सी प्रेंट ते इलेक्ट्रानिक मीडिये विच उना दे पाशना ते पबंदी लाधती गई ताकी लोका ताक पूरा साच ना पौँच सके अखबार उना दे पाशना दा गल्त अनुवाद करके टुकड़ेया विच छाप दे जिस नाल विरोधी पर चार नू ही हवा मल दी सी कौमी सुरख्या दे ना ते केंड्री सरकार ने आम पार्तियां दी हम दर्दी ते हमायत हासल करन लई अपने पाखदा महौल सरज लेया ताकी ओंदियां आम चोणा विच एदा लाहा ले सके इस तों इलावा दैश्त गर्दी ते काबू पाउंड दा बहाना बनाके सरकार ने पंजाब पुलस ते सुरख्या बला नू खुली छुटी दे जती सिर्टे वजों शर्दावान सिखा नू बुरी तरा परिशान कीता गया उन्नीसो क्यासी तों उन्नीसो चुरासी दुरान सैंकडे ही सिख पुलसिया तशदद दा शिकार होए ते कई चूठे पुलस मुकाबलयां विच मारे गए हजारा होरना नू अपने मौलक अधिकार मंगन कारण ही गरफतार कार लिया गया नवंबर उन्नीसो ब्यासी विच पारत ने दिल्ली विच एशियाड खेड़ा दी मेज बानी कीती अकाली दालने पंजाब दे हालात वाल को मांतरी मीडिये दातियान खिचन लेई उत्थे शांत में मुझारा करंदा सदा दता सरकार ने अकाली दाल दे नेतावा ते पंजाब दे विदायका सणे हजारां ही सिखान ग्रफतार कार लिया ता जो ओः किसे तरा भी उथे कठे ना हो सकन पंजाब ते दिल्ली दे दर्म्यान 25 छुबए हरे आने दी सरकार ने दिल्ली वालनू जान्दे कई सिखानू राचों ही बेईजद करके मोड़ दता दिल्ली च दाखल होन वाले रामा ते नाके लाके गड़िया रोग के तलाशी ले गई सिखानु पछान के बाहर कडिया गया ते परेशान करके वापस मोड़ दता गया इना विच काफी सारे सिख ओहोवी सान जिना ने पारदिया खेड टीमा विच देश दी नमाइंदगी कीती होई सी इत्थों ताक की पार्ती हवाई फौज दे टीजे एर चीफ मार्शल अर्जन सिंग ते 1970 दी बंगला देश जांगविच मोरी पूमिका निबॉन वाले जनरल जगजीत सिंग अरोडा वरगियां सेरकाड फौजी शक्षियता नाल वी दुरविहार कीता गया जडे सिखाँ दा काली दालनाल कोई वावास्ता वी नहीं सी ओहो वी बेगानगी दे एहसास दा शिकार होए ते उना दी हत्तक कीती है 1983 विच इंद्रा गांधी ने चुनी हुई पंजाब सरकार पांगकार के सूबे विच राष्ट्रपती राज लागू का दता ते पंजाब दा सारा कामकाज सिद्धा केंदरी सरकार दे अधीन होगया समाजिक मामले आते लगातार कम विच जुटे जस्वन्त ते परमजीत कोल अचानक लोकां दे मनुखी दिकारां दे हो रहे कान दे केसां दी परमार हो गई पलस ते खाडकों दे स्ताय लोक एना कोल अउन लगे एना विच गैर कानूनी तौर ते जेल विच डककन अगवा कारी ते लापता होन वरगे मामले शामल सान जिना बारे कोई नहीं सी जानदा की मदद लई की दे कोल जाये जावे जसवंत जिनना पलस दिया जयातियां तों दुखी सी उनना ही खाडकों दे रुखतों एनु हिंदूआ दे कतल वी उन्ने ही जालमाना लाग दे जिनने सिक्खा दे एदा कीद्धा सी के हिंसा किसे वी समस्यादा हल नहीं हुँदी इनु तोखला सी के पंजाब विचह थे आरांदी खुली आमद ओन वाले माडे दिना दी माडी निशानी ये एती मार पई कर लाने तैकी दर्द ना आया सन चुरासी काली हनेरी जस्वन्त ते परमजीत दे व्यानू हाले तिन साल ही हुए सन के 1984 विच होन वालियां दो कटनामा ने इस जोडी दी होनी टैकार दती इना दोमा दा ही क्यों इना कटनामा ने ता लखा सिखा दी होनी टैकार दती जिना विच मर्द और ता नव जम्मे बाल नौजवान ते बजूर्ग सब शामल सान पामेहु पंजाब विच पारत दे किसे होर हिससे विच जा बारली मुलकां विच वास्ते सान चौवी मई 1984 नौ काली दाल दे आगुआने एलान कार दता कि तिन जूनतों उह केंदरी सरकार खिलाफ अपना संगर्ष तिखा कार देंगे उनाने पंजाब दा अनाज दुजे सूबियानू पे जुनो रोकन ते सरकार नौ कोई वी कार ना देंड दा फैसला कीता उनाने अनन्दपूर साहिब दा मता परवान कार ले जान जां कटों काट उसते गाल बाद शुरू करन तक गिरफतारियां देंडा सलसला जारी रखन दी योज न बनाई पारी गंती विच अकालियां ने अमरे सरनू चाले पादते इस दे नाल ही पच्ची मई तों कती मई दुरान सरकार ने एक लख दे करीब सुरख्या बला दी नफरी सारे पंजाब विच तैनात कार दती ते तिहासक गुर्दवारयां नू केरा पालेया इना विच दुनिया पार विच परसद सिखांदा साब तों वड़ा तर्म अस्थान दर्बार साहिब वी शामल सी जेनू हर मंदर साहिब जा गोल्डन टेंपल दे ना नाल वी जाने आ जानदा है पंजाब ते चंडीगड दे सुरख्यां बला नू खास हक देन लई दा आम्ड फोर्स पंजाब एंड चंडीगड स्पैशल पावर्ज एक्ट 1983 कानून लागू कारदता गया एह कानून गड़बड वाले इलाकें विच अमन बहाल करन लई पार्ति सुरख्या बला नू खास अधिकार दन्दा है जिना तहत हो बिना वरंट किसे वी ठादी तलाशी ले सकते हैं ते किसे नूवी गिरस्तार का सकते हैं एह सुरख्या बला नू मश्कूक दहशत गरदा खिलाफ मारू ताकत वरतंदी खुल दन्दा है ते अपने खिलाफ हर तरह दी मकदमे बाजीतों बचोंदा है तिन जून नू गुरु अर्जन देवजी दे शहीदी गुरपरब दिया तियारियां कार रहे पंजाब विच चारे पासे बहुत कशीदगी सी इस गुर्परब वेले दरबार साहिब समेत सारे ही गुर्दवारें विच हजारा ही शर्दालूआ दी गहमा गहमी हुंदी है हर पेंड कार्टे वपारी नू छबीला लौन दा चाह हुंदा है जिना विच जून दी पारगर्मी विच प्यासे राहिया नू गुलाब जालवाली ठंडी ते मिठी कची लसी वरताई जान दी है इस वार दे शहिदी गुर्परब ते महौल तनाओ पर यासी पुलिस ते सुरख्या बल परियां बंदू का इकठे हुंदे मर्दा और ता अते बच्चियां वाल सिदियां तान के खलो जान दी लोक सदियां तों चली आ रही रवायत नबौन तों महरूम हो जान दी परहाले कानूनन कर्फियू नहीं सी लाया गया इसलik हजारा दी गिंति विच्छ लोक हर साल दी तरह दर्बार साहिब जा रहे सान शहिद्दा दे सर्ताज दर्बार साहिब दी उसारी कर्णवाले गुरु अरजन देव जीनू शर्दांजली देन जा रही संगत ओन वाली क्यामत तों असलो ही बेखबर सी, बहुत सारे कालीवी मोर्चे विच हिसा लैन आये हुए सान, अमरिसर जल्दी ही वापरण वाले सिखा दे तिज्जे कलूकारे लेई तियार हो रहा सी साका निला तारा सारे पत्तरकारा नो पंजाब तों बाहर कड़े आ जा रहा सी पहली जून 1984 नो पारसरकार ने ओपरेशन ब्लू स्टार शुरू काज़ता एहे पंजाब दे चाली तों वद गुर्दवारें ते सद्दा ते वड़ा फौजी हमला सी हमले दा मुख निशाना दर्बार साहिब ते अकाल तक सन एहे जेहा हला सी जेदी व्योंत बंदी पार्टी फौज ने कई महिने पहला ही कार लई सी दर्बार साहिब सिख रेफरेंस लाइबरेरी दे मुखी इतिहासक दविंदर सिंग दुगल दे चश्म दीद बरतांत मुताबक फौज ने पहली जून नू साड़े बारा वजे पवंस मूद अंदर वाल गोली बारी शुरू कार दती सांत जर्नैल सिंग उस वेले लंगर हाल दी छातते बैठे सांग फौजी निशांचियां ने उना दे जथे नू निशाना बनाया साथ कंटे होई गोली बारी विच अठ जणे मारे गए लंगर हाल दी इमारत परकर्मा विच मगोरे हो गए दविंदर सिंग दे दसन मताबक अंदर ले पासियों कोई गोली नहीं चली क्योंकि संत जर्नैल सिंग ने अपने साथियां नों हिदायत कीती होई सी के जाद तक फौज दर्बार साहिब पवंस मूँ विच दाखल नहीं हों दी ओहो जवाबी गोली ना चलों सरकार दे अपने आल इंडिया रेडियो ने शाम वारियां खबरां विच दसेया कि पवंस मूँ दे अंदरों फौज दे बिना पड़ काहट तों गोली बारी कीती गई पवंस मूँ विच उस दिन मारे गए अठ बंदियां दी उना ने गाल ही नहीं कीती ते ना ही दर्बार साहिब दी इमार्त विच गोलियां चलन नाल होया छती मौरियां दा ही जिकर कीता दो जून दा दिन शांती नाल गुजरिया ते लोकां दा दर्बार साहिब ओना जारी रहा पहली जून नू मारे सिखा नू दा संसकार ली लजाया गया देश दे ना संदेश विच इंद्रा गांदी ने केहा मेरी अपील है खून मत बहाईये नफरत को बहादी जी जदो की ओन वाले दिना दुरान ओदे ही हुकम अदीन फौजियां ने सिखा दा बेशुमार खून बहोना सी तिन जून वाले दिन हजारां दी गिंती विच शर्दालू शहीदी गुर्परव मनोन लेई दरबार साहिब अंदर दाखल होए एहे ज्यादातर मासूम पेंडू लोग सान जिना नू सूबे दे स्यासी हलात ते सरकार दी कीती फौजी त्यारी बारे कोई बहुता ग्यान नहीं सी एहे अपने अपने प्रवारा नाल ट्रैक्टर ट्रालियां जा ट्रक का आदिक ते स्वार होके आए सान इना विछों सेंक्डे लंगर दी सेवा करन ते वर्तोन वाले सान उस लंगर दी सेवा जिते रोजानना एक लाख दे करीब लोग पोजन छाक़दे हन इना विछ तर्मिद मोर्चे विछ हिस्सा लैनवाले टेरा सो अकाल़्ी वी सान लोग का नू अम्रे सर ते दर्बार साहिब पवन्स मूव इच दाखल होनो रोकन लेई कोई वी रुकावटा नहीं खड़ियां गईया ओन वालेया नू हमले दी कोई ताड़ना नहीं कीती गई ते अनू अराम नाल शैर ते दर्बार साहिब दाखल होन दता गया सूरज छेपन तक सुरख्यां बलाने दर्बार साहिब तों बाहर जान दे सारे रस्ते बंद कर दते ते इंज कोई दास हजार लोग अंदर फास गई लोग का नू इस गाल दा कोई क्यास तक भी नहीं सी के उना उत्ते अगले तिन्ना दना विच की कहर वर्तन वाला है अते जेरे तों जे हो बाचिवी गए ता ओधी प्यानक ता सारी उमर हवा बाणके उना नू ड्रावेगी मासूम लोग का नू बचोन वाले सर्फ मुठी पारह त्यार बांद सिख सान जिना नू सरकार दे इराद्यां दा अंदाजा सी ते जो फोज नाड लोहा लेके दरबार साहिब दी सुरख्या करन ले त्यार बरत्यासा फोज दे साब का मेजर जनरल सुबेग सिंग ने हमले दी सूर्त विच दरबार साहिब दी रख्या दी व्योंत बंदी दी अगवाई कीती एहे ओहो शुबेग सिंग सान जिना ने 1970 दी जंग दुरान बंगलादेश दी आजादी लेई बहुत एहम योगदान पाया सी जनरल शुबेग सिंग ते संत जनरल सिंग नू फोज दे मारू मनसूबयाँ दा पहला तो पता सी अपनी रख्या रण नीती मुताबक उनाने पंजाब विच फोज दी ताइनात होन दी खबर मिल देया ही अकाल तक्त दी किले बंदी रेत दिया बोरिया नाल कार लई ते ब देश दी फोज नाल उना दा कोई मुकाबला ता नहीं सी पर ओहो मीरी पीरी दा सबक देन वाले ते अकाल तक्त दे बानी छेमे गुरू हर गुबिंद साहिब जी दी सिख्या ते चाल देया पंथ दे सिपाही बान शहीदिया ता दे ही साक दे सां चार जून 1984 तरके चार वजे फोज ने दरबार साहिब समूदे अंदर गोली बारी ते बंबारी शुरू कार देती एहे हमला छे जून तक जारी रहा मशीन गन दियां गोलियां दी ताबड तोड वाच्छड दे नाल नाल फोज ने काल तक्त ते होर नाई मारता ते मोटर ते जहरिली गैस दे गोले दागे अंदरो हथे आरबांद खाड को कई कंटेयां तक डाट के मुकावला कार दे रहे हैलीकाप्टरां चों फोज दे सिपाईयां ने गोलियां वी दागियां ते गोले वी सुटे जिस नाल किन्ने ही लोक इन्नी बुरी तरा मारे गए कि उना दियां लाशां वी बेपचान हो गईयां फोज ने पानी वाली टैंक की ते अठारवी सदी दे रामगडिया बुंगे दे सरे नू गोलियां नाल उडादता ते पवन समूधियां होर मारता नू अगलादती एहे हमला इन्ना पारी ते जवरदस्त सी के एक गोला पंज किलो मेटर दूर शैर दे पीड पड़क के वाली थाँ जाड गया पांज जून नू अद्धी कु रात नू तेरां टैंक का सने बक्तर बांद गड़ियां पर कर्मा दे संग मरमर नू तहस नहस कार दियां दरबार साहिब समू अंदर जावडियां ते जेडा दस गया उसे नू गोलियां दा शिकार बनो लगियां गोलियां ते गोलियां दी एहे बुछाड रात पर जारी रही फोज ने बेच जग सद्धे दरबार साहिब ते गोलियां चला के गुरू गरंद साहिब दी ताब्या विच बैठे बजुर्ग ते नेतर हेन हजूरी रागी अमरीक सिंग नू वी मार दता छे जून नू सवेरे सवेरे फोज ने अपना हमला होर भी तेज कर दता फोजियां ने काल तक तवाल तोप दे गोले दगने शुरू कर दते ते मर्द और बच्चे जो वी राविच आया मार मकौंदे गे अकाल तक दा सारा मूर ला हिस्सा टै टेरी हो गया ते थां थां अग्गा लग गया महराजा रंजी सिंग दे वेले दा कलात्मक इमार्त शाजी दा काम तबाह हो गया अकाल तक्त दे राखे आखरी दम तक लाड़े रहे बामबत माक्या नाल अकाल तक्त मलबेदा टेर बाण गे कमरें विच छड़ी जहरिली गैस नाल दम कुटन तो बचन लई निके निके बाला नू कुछड चुकी बाहर नू पाजदियां औरता नू गोलियां मारन विच वी फोज ने कोई चे जखना वरती जिन्दा बचन वालियां नू पवंस मू विच्चों बाहर ना ओन दता गेया बौतियां तां जादा खून वै जान जान ते नाल ही मौत दे मू जापन्या जून दे अत दी गर्मी वाले महिने जदो ताप मान 40 डिगरी सेल्सियस नू टप्या होया सी छबिला लाके होरना दी प्यास मटोन वाले अपनियां ही कमीजा नू नचोड के पसीने नाल प्यास बजोन ली मजबूर सान क्योंकि अमरित सरोवर्दा पानी तां हजारा लोकां देखू नाल लाल हो चुका सी जखमिया दी देख पाल लेई कोई कोशिश न कीती गई सगों कई तां फोजी बुटां दी लतड हेट ही मार गई दर्बार साहिब ते हमले बारे सुनके चौक मैता हरीके पत्तन बटाले गुर्दास पुर ते नेडे तेडे दे पिंडा तो एक लाख दी गणती विच सिखा ने फोज दी मुखालफत करन लेई अमरिसर वाल चाले पादती दर्बार साहिब नो बचोन लेई वहीरा कती ओंदे सिखरा विच ही फोज दी मशीनी गोडी बारी दा शिकार हो गए सैंकडिया नो सडकां ते पुलां ते ही रोक के मार दता गया अमरिका दी खबर एजन्सी एसोसियेटिड प्रेस दा पत्तरकार ब्रम चलानी किसे तरह दिकारियानू चकमा देके नीला तारा ओप्रेशन दुरान अमरिसर टिके रैन विच काम्याब हो गया ओधी खबर सी अमरिसर जबरदस्त गोडा बारी मोटर तमाक्याँ ते मशीन गन दी गोडी बारी नाड हिल गया सी क्रेसर गोडियां ते लाटा ने अकाशनू लाल कार दित्ता गोल्डन टैंपल दरबार साहिब विच होन वाले तमाक्याँ नाड मीलना तक बूहे बारियां खडकन लगे उद्धर कमा सान युद चाल रहा सी पर सरकारी रेडियो शैर विच अमन अमान दास रहा सी राट दे साड़े दास वजे तो अधी राट तक सानू शैर दे बाहर वार पिंडा दे लोक नारे मार दे सुने ओहो तन वक्खो वाक दिशामा तो गोल्डन टेंपल वालनू वाद रहे सन राज करेगा खालसा ते पिंडरा वाले जंदा बाद दे नारे सुनाई दते ते नार ही सुनी मशीन गन दिया चाल दिया गोलिया दी तेज वाच्छड दी आवाज तेख चीक पुकार बाद विच उन्हें खबर दिती के मारे गए लोकां दिया लाशां चौवी कंटे नगर निगम दे टककां विच लिजाईया गईया ते वी वी जा इस्तोवी जादा दे तेरा विच फूकिया गईया शैर देश अमशान काट विच काम करनवाले करिंदे ने उन्हें दस्या की कली कली लाश नू फूकन लईता पूरी लकड ही नहीं है साथ जून तो दस जून दर्मियान दर्बार साहिब पवंस मू ते फूज ने पूरा कबजा कर लिया इन्हें चपे चपे दी तलाशी लई ते बाच गया नू बाहर कड़ के मार मकौन दी रही बहुत खतरनाक अत्वादी दास के फूज ने तिन सो अनासी नागरी का नू हरासत विच ले लेया उना नू इस इकबालिया बियान ते दस्खत करनली मजबूर कीता गया कि उहो जर्नेयल सिंग पिंडरावारे दे साथी ने जिस नाल मिलके उहो देश खिलाफ जांगल लाड रहे सान उना नू बिना मुकदमा चलाए साला बदी जोधपूर जेल विच रख्या गया जिस कारके उहो जोधपूर दे बंदी वज्जों जाने जान लगे अनमोल खरड़ें दस्ता वेजां ते ते हासक वस्ता नाल पर पूर सिख रेफरेंस लाइबरेरी लुटी ते साड़ी गई सिखा दे स्पवित्तर स्थान ते बै के फोजिया ने बड़ी बेहयाई नाल शराब ते सिगर्ट नोशी कारके एदी बेहुर्मती कीती ते सिखी दे पर्चम निशान साहिब दी था ते पार्ती तरंगा लहरा के जित दा जशन मनाया जो दो पंजाब विच खून खराबा हो रहा सी ता राजस्थान, महराश्टर, गुजरात, बिहार, पच्छमी बंगाल, उत्तर परदेश ते पंजाब विच्चवी, होर थामा ते ताइनात हजारा सिख फोजिया ने बगावत कारदती ताकि उख दरबार साहिब नो बचोन लेई, अमरिस सर्वल चार ले पासकन इना विच्चों सैंक्ड़या नो ता उना दे कमांडरा जा बराबर दे सह कर्मिया नेहीं गोडी मार के मुकादतता जेड़े बाच गए उना नो कैद कार लिया गया, बे इज़त करके फोज चों कर दता गया ते उना नो सारे विशेश अधिकारा ते पैंशन तोंवी वांजिया कार दता गया इस बगावत विच पागलेंड वालेया नो सिख पंथ तर्मी फोजियां दे ना ना याद करदा है संत पिंडरा वाले ते उना दे दो नेडले सहयोगी जनरल शुबेग सिंग ते पाई अमरीक सिंग सैंकडे साथियां समेत अकाल तक ते दर्बार साहिब नो बचों देयां शहीदी पागए कोई 277 साल पेला सान 1777 विच दमदमी टक साल दे मुखी बाबा दीप सिंग वी दर्बार साहिब दी बेहुर्मती करन आये हमला वर एहमद शा दुरानी दी फोज नाल टक कर लेके अपनी जानते खेड गए सान बाबा दीप सिंग दी शहीदीतों परेरतों के सांत पिंडरा वालिया ने वी अपने लई सिखां दे मना विच हमेशा लई अमिट स्थान बना लिया पारसरकार दे दावे मुताबक नीला तारा उपरेशन विच सरफ पांसो चुरंजा लोक मारे गए ते 112 जखमी हुए जोड़ियां दी गिंटीतों कटो कट दास हजार मुतां दी पुष्टी हुंदी है सरकार दे दावे मुताबक एहे हमला अत्तवादियां दे वाखवादियानों दरबाद साहे विच्चों बाहर कड़न लई सी पर एहे शहीदी गुरपुरब ते ही क्यों सरकार कोड एदा कोई जवाब नहीं सी एस तो इलावा पंजाब दे बताली होर गुर्दवारें ते हुए हमले ते जानी माली नुकसान नू अक्षों परेकार दता गया पुलिस दरबार साहिब विच राम नाल आजा साकदी सी बीबी सी दे पत्तरकार मार्क टली नेवी निला तारा तो कुझ कुदन पहला ही सांत पिंडरा वालें दे इंटर्व्यू लई सी पर हमले तो पहला किसे नूवी गिरफतार करन दे कोई आडर कोई वारंट जारी नह के पे जैसी के जे सांत पिंडरा वाले नूगरफतार करना है ताहू आसानी नाल एदा पर बंद कर देवेगा उन्हें गवर्नर नूइस कामली फौजी ताकत दा इस्तिमाल करन खिलाफ ताड़ना वी कीती सी उन्हों दस्या गया कि इस किसम दी कोई योजना नही उनी सो त 83 विच थाल सेना दे उप मुखी पच्छमी कमान लेफटिनेट जनरल एस के सिनहा ने पदान मंतरी दे कहे मताबक दरबार साहिते हमले दी योजना बंदी तो इनकार कार दता सी सिटे वजन उन्हों पच्छमी कमान तो हटा दता गया ते सैना मुखी वजन तरक्की वीना दती गए चकराता पहाड़ियां विच दरबार साहिते माडल ते आर कारके उठे फोजवलों कीतियां मशका बारे मिल दियां खबरावी सरकार दे इरादियां ते ओदी पहला तो मिथी हुई व्योंत वंदी वाले साफ इशारा कार दियां हनो एहे आम ही समझे जान्दा है कि ओपरेशन ब्लू स्टार सिखा नू सब कसकों ली कीता गया सी ते इसलई हालात वी सरकार ने आप ही पैदा कीते साँ सारी उमर सिखा बारे खोज करन वाली आईरलेंड दी समाज विग्यानन प्रोफेसर जोईस पैटी ग्रियू नू नीले सक्के नू थोड़े शब्दा विच इंज ब्यान कीता है फोज ने दरबार साहिब ते किसे सियासी हस्ती जा सियासी लहर नू खतम करन ले चड़ाई नहीं सी कीती सगों सिखा दे विर्से नू कुछलन ले उना दे जला ते वार करन ले उना दी आत्मा नू वलुंदरन ले ते उना दी हिम्मत टौन ले वार कीता सी पंजाब विच पूरेक महिनेली फोजी राज लागू कारदता गया संचार बुरी तरह ठाप कारदता गया सरकार ने मेडियां रिपोर्टां सैंसर कारदतियां राहत पहुचोन वालियां संस्थामा दा पंजाब विच दाखला बंद कारदता गया दुनिया पार्दे सिख सुन हो गए, पार्टी जमूरियत विच उना दा विश्वाश हमेशा लई है लगया, उना ने एक वार फिर अपने आपनो बहुत दुखी लाचार ते बेकार महसूस की था पार्दे पाकिस्तान दी सरहद ना लगदे पेंड खालड़ा ते खास बाज आक सी क्योंकि पार्द सरकार नो हथियार बंद संगर्श विच पाकिस्तान दा हाथ नजरों दा सी समझा जान्दा सी के ससरहाद राही पंजाब दे बागी सिखानों हत्यार पहुंचाई जान्दे हन हत्यार बंद फौजी पेंट दी गश्ट कार दे दे लोकानों परिशान कार दे जसवन्त दा परवार ओधी खैरियत बारे काफी फिकर मन्द सी क्योंकि उहो दूर पटे आले बैठा सी उना दिया अख्छा बूहे ते गड़िया हुएं सान उहो अरदास कार रहे सन की जसवन्त सुखी सान दी कार मुड़ आवे हफते को बाद जसवन्त जिमें के में कार मुड़ आया ओदे सारे परवार ने दरबार साहिबते हुए हमले दा बड़ा सोग मनाया दरबार साहिबते उना दी हूंद दा तुरासी जसवन्त नु लग गया जिमें उस विच्चों किसे ने सारी जान नचोड के कड लई है परवार दे सारे जियाने के दुझे दे गड़ लग के हंजू वहाए जियों ही हंजू ठले ओहो सिमरन करन बैठ गए क्रिश्चियन साइन्स मोनीटर अठ जून उननी सो चुरासी शनिचरवार नु अम्रसर विच मेडिकल काम्याने दस्या की फौज ने तमकी दती है कि जिस किसे नेवी ओपरेशन ब्लू स्टार दुरान जखमी ते हस्पताल विच दाखल सिख संगता नु रोटी पानी दता ता उनु गोडी मार दती जावेगी पांज दिनातों पंजाब बाकी दुनिया नाडो अलग थलग होया पया है सारिया टेली फून ते टेलेक्स लाइना कट दतीयां गईया हन किसे भी विदेशी दा पंजाब विच दाखला मना है अते मंगलवार नु सारे पारती पत्तरकार बाहर कर दते गई कोई अखबार नहीं आ रहे ते ना ही कोई रेलना जा बसा ही चाल रही आ हाई बैल गड़ा तक भी नहीं चाल साकदा देख दिया सार गोली मारं दे हुकमा दी वड़े पदर ते तमील किती गई पांचेश जार पिंड़ा ते पंजाब वड़े शहरां वाड़ा पंजाब कोसेंट्रेशन कैंप बनेया पया है फोज ते एदे सियासी मालकां दा कानून ही चाल दा सी दे टाइम्ज यूके 13 जून 1984 उसे डाक्टर ने पत्तरकारा नू दस्या की मारे गया दियां देहा नू नगर निगम दियां कुडाठो़न वालीयां गड़ियंग विच मुर्दाकार लियांदा गया ते ऐवी दस्या की 400 सो देहां औरतां दियां सन अते 15 तो वी 59 साल तो छोटे बचीयां दियां इक ता दो महिन्या दा बाल सी, डाक्टर ने दस्या की लाश दे टेर विच एक अत्वादी जोंदा निकलेया, ता फौजिया ने उनु गोली मार के खतम कार दगता दस सिख मैसेंजर, यूके, 1984, अमरे सर दे किसे शैरी दा बरतानवी सिख परचे नु दस्या अक्खी डिठा बरतान्त पांच जून दी रात नु गुआंडियां दा चेरा तो बिमार बजुर्ग पिता चल वसेया, ते छेदी स्वेर नु फौज ने उना नु मरतक दे शम्शान काटल जान दी आग्या दे दती उत्थे पांचन तो पहला ही उना नु साड़ दे हुए मास दी बो आई, शम्शान काट पांच के उना जो देखिया ओहो ओधी दैशत नाल ही बमार हो गए दर्जना ही देहा नु शरेया नु शरेया म बिना किसे तार मे करो हु रीता तो डंगरा दे मुर्दारा वांगु साड़ए जा रहा सि सारें ही देहां कूडा गड़ियां विच लिया दियां गईया सन ते गड़ियां दी गंटी तो अंदाजा लाया गया कि तेती सो देहां उदो तक फूकियां जा चुकियां सन संडे टाइम्स बाई जून 1984 मेरी एन वीवर कुझ हफते पहला सिखां दे गोल्डन टेंपल नू केरा पॉन तो लेके हुन तक हजारा ही लोग पंजाब तो ला पता हो गए हन कुझ पिंडा विच पंदरा तो पैंती साला दे मर्दा नू अख्छां ते पटी बन के अते नूड के लिजाया गया उना दी हूनी दा कुझ पता ही नहीं हाल ही विच छोटे जहे पिंडर कैंप वाला विच तिनसो फोजी पाठ दा पोग पैंड वेले गुर्दवारे जावडे ते ती बंदियां दियां अख्छां ते पटियां बन के उना नू गलियां विच कड़ी इस दे ले गई गरंथी संत प्रतपाल सिंग मुताबक पिंडवाले नू अत वादिया दे टिकाने पता करन ले बिजली दे चटके दे के पुछ गिच कीती गई सैंती सालां दे किसान गुर्णाम सिंग नू तेरा दिन फौज दे कैंप विच रख्या गया पिछले हफते जखमी चेरे ते लत्ता बाहां ते सडन दे निशान दखों दे गुर्णाम सिंग ने दसिया कि फौजियां ने उनू पुठा लटका के कुट्टिया किहा जान्दा है जांग विच पहली मौत साचदी हुंदी है इक पासे सिख कौम ब्ल्यू स्टार ओप्रेशन दे सद में बेदभी दी तकलीफ ते खुनी बरतांत नाल नजट रही सी ते दुजे पासे सरकार सक्चाई नू छपौन ते चूठ नू सही साबत करन विच जूटी सी सरकार ने कबजे विच लए हथे आरां दी कसम ते गिंती बारे गल्त सूचना फिलाई दर्बार साहिब अंदर मुझरी मानना काम चलन दा चूठ बोलेया ते तरम्युद मोर्चे नू हिंसक वक्वादी लहर आख दिया इनू देश लई खतरा दस्या इस साबकासे नू दैश्त गर्दी राही खालस्तान बनौन दी साजिश दस्या पारसरकार चूठ दी किस हद तक जा सक्दी है एहे 10 जून 1984 नू खबर एजंसी PTI दी टाइम्ज आफ इंडिया दे मुख पन्ने ते छपी सुर्खी तों सपष्ट हो जान्दा है डैश्त गर्दा ने अकाल तक तनू उडोन दी लाचार कोशिश कीती ते किन्ने ही मर्दा औरता ते बच्चिया नू मार मुकाया पांज जून दे एक्शन विच अपने अगुआ दे मारे जान बाद वड़ी मात्रा विच नग दी गैने ते होर कीमती चीजा नाल पज्जन दी नाकाम कोशिश कीती फोजी कारवाई विच अकाल तक तदा नुखसान नहीं होया इस तरह दियां गल्त सूच नामा ते पंडी पर चार ने सिखा नू दुनिया पार विच बे इज़त कारके राख दता ओहो बहुत दुखी सान सरकार ने उप्रेशन ब्लू स्टार बारे वाइट पेपर वी जारी कीता जिस विच इस दोरान होई तबाही ते मौता नू बहुत कटा के दस्या गया सी पार्ती मीडिये ने सरकार दे चूठ दे पुलंदे नू हथो हथ लेया ते दुनिया अगे पेशकार दता कुमांत्री मीडिये नू पंजाब ओनो पहला ही रोक्या होया सी इसलई असल सचाई दुनिया दा उन्ना ते आन ना खिच सकी जड़ा मनुखी दिकारां दे एन्ने वड़े का आन नू मिलना चाहिदा सी कोई वी सच बोलन दी कोशिश कारदा ता ओदे ते देश्टर ओदा इल्जाम लाके राष्टर वरोधी करार दे जता जान दा इना मुल्जमा विच एसोसियेटेड प्रेस दा पतरकार ब्रेम चलानी ते सिटिजन्स फोर डेमोक्रेसी जथे बंदी दे कारकुन शामल सान जिना ने उप्रेशन निला तारा तो बचे लोकां ते चश्म दीद गवाहा नाल इंटर्विव कारके आपनी पंजाब विच तशद्द सरलेख वाली रिपोर्ट विच साच ब्यान कीता सी इस तफ तीशी जथे बंदी दी गवाई पर मुख वकील मनुखिय दी कारकार कुन ते मन्ने पर मन्ने साब का जज विठल महादेव तारकुंडे ने कीती सी रिपोर्ट दे नशर होन दे दुझे ही दिन सरकार ने एनू जब्ट करके इस ते पबंदी लादती ते एदे लिखारियानू अपने खिलाफ बोलन ते देश्ट रो दे जुर्म विच गिरफतार कार लिया इन्ज सरकार दा अपने ही देश दे नागरगां दा इन्ने वड़े पदर ते कीता कतले आम संसार पार दिया मनुखी अधकार संस्थावा दिया नजरां तों पासे रहा सरकार दुनिया तों इस जुलम नूल कोण विच सफल रही ते परदान मंतरी इंद्रा गांधी दे होंसले बुलंद हो गए ओहो ते ओधी पार्टी कांगरस हों देश दे दुश्मन संत पिन्रावाले नू मार के कौमी पदर ते नाइक बाण के उबरे सी इसले अगलिया चोणा विच ओनू जित दे आसार चंगे लाग रहे सान चंगे ही क्यों बहुत ही वधिया पावे इह साब उस काट गेंती जी कीमत ते ही क्यों ना होया होवे जेने वक्वक समया ते देश हित लई किसे वी होर काट गेंती नाड़ों किते ज्यादा योगद पारत दी वस्तों दा सिरफ दो फीसद होन दे बावजूद सिखा ने पारत नू बरतानवी सामराज तों आजाद करवोन लेई आजादी संगराम दी अगवाई कीती सी इस दोरान मारे जानवालेयां विच्चों 71 फीसद ते उमर कैदी सजा पोगन वालेयां विच्चों 81 फीसद सिख सन दो में संसार जंगां विच्च बरतानवी पारती फोज लेई लड़न वालेयां विच्चों वी 56 फीसद सिख ही सन कुल सिख वस्सों दे अंदाजन 40 फीसद लोका नू 19 संताली दी देश वांड दुरान अपने कारकाट छड़ने पए ते सैंकडे ही इतिहासर ते तार्मक थावा तों हाथ तोने पए सान उना दी कुल वस्सों दा पांज फीसद हिस्सा तां इस रोले विच मार्या वी गया सी सिखाने पार्ती फोज दी रीड दी हड़ी बानके गुवांडी देशा नाल जंगावी लडिया सान पंजाब नू हमेशा ही पारत दा अन दाता केहा जान्दा सी पंजाबी सिख जिमिदारां दा उगाया अन पारत दे होर बहुत सारे सूबियां दे कम ओंदा सी पर एक वार फेर उना नू किसे दी सियासी लाल सा पूरी करन ले उल्टा कोहया गया नवंबर 1984 दा कतले आम तां जून दे खून खराबे नू भी मात पा गया अक्तूबर कती 1984 नू पारती मीडिये ने खबर दीती के परदान मंतरी दे सुरख्या अमले दे दो सिखाने उनू दिल्ली विच गोडियां चला के मार दता है खबरा मताबक सतवंत सिंग ते बेंत सिंग ने इहे कारा ओप्रेशन निल्ला तारा विच दरबार साहिब दी बेहुर्मती दा बदला लैनली कीता सी सुचना मताबक दोवा नू जंदा गरफतार कार लिया गया ते बेंत सिंग नू बाद विच मार दता गया इंद्रा गांदी दी मौत दी खबर नू बिना किसे जांच परताल तों प्रेंट ते इलेक्ट्रोनिक मीडिय राही वड़े पदर ते सला के काट गिंती सिखां प्रती बदले दी पावना नू हवा दती गई उसे दिन इंद्रा गांदी दा पुतर अजीव गांदी जो सियासत दे पड़ विच हाले कच्चा ही सी हल्फ लेके देश दा परदानमंत्री बढ़ गया टीवी ते रेडियो शामी वार वार ओदे पार्टी समर्थकां दे नारे खून का बदला खून से लेंगे दा परसारन करके देश वासियानू सिखां दे खिलाफ पड़ कों दे रहे ओहो वी सर्फ गोली मारनवालयां खिलाफ नहीं सगों सारे ही सिखां दे खिलाफ मुल्क पारविच सियासत दानना ते पुल्स अफ्सराने सरकार दे थापड़े नाल सिखां दे खिलाफ योजना बद हिंसा दा तांडव नाच शुरू कार दता इंद्रा गांधी दे कतल तो बाद सरकारी मशिनिरी हरकत विच आ गई गांधी प्रवार प्रती देश दी हमदर दी जगा गई ते बदले लेई मंच तियार करके फिर अफ वहां फैलाईयां गईयां की पञजाब तो हिंदूँआ दी लाशानाल पर यां गड़ीयां आरही विच्छ सिखानू सब कसकों ली पड़काया गया नगरपाली का रिकार्ड वॉर्टिंग लिस्तां ते पेंट दे के पार्टी कारकुन्ना नू सिखान दे करां ते दुकाना दी निशान दी ही करन ली के आगया अगले तिन दिना यानी पहली तो तिन नवंबर तक कांग्रस करची ने चिखान नू मारन लैं फसादी कठे किते उना नू हथियार मुहुया किते ते चिक 주세요 धेकर अ धुकान ना ते तढर्मक स्थानानू लुटके अगला देन ली पड़काया के छिख दे स्कूला थे असपताला नो भी ना बक्षा गया हाला कि उत्यों गैर सिख भी ल पीडा, सिख्खानू करों तू लें दिया, मार कुट कार दिया, उना ते मिट्टी दा तेल छड़क दिया, ते उना दे गड़ा विच टायर पाके जिंदा साड़ दिया, फसादियानू लोहे दिया, सिख्खा, मिट्टी दा तेल, टायर, पेंट, ते सिख्खा दे टिकानिया दे सुची वगेरा सब कुछ दीता गया सी शिव सैना ते बजरंग दाल वर्गे हिंदू दैश्ट गर्द तेरा नेवी कांगरस नाल मिलके एनू पूरे जथे बंदक सहयोग नाल फसादी दते हालांकी स्यासी तोर ते एहेक दुझे दे विरोधी सान हर थां ते मार तार दी इको जेही शैली अपनाई गई जिस तो इस कतलो गारत दे पहला तो मिथे सांजी मनसूबे दा इशारा मलदा सी किनिया ही ओरता ने अपनी अखां सामने कारदे मर्द जिना विच बच्चे वी शामल सान जिन्दा सारदे देखे अनगेंट बंदेया ने तसीहया नाल खुद मारे जानतों पहला अपनिया मामा पत्निया तीयां ते पैणानू समूह कजबर जनादियां शिकार हुन दे तक या अनगिंत बंदियानों अगला के साडन तो पहिला उना दे तरम दी हेठी करन लई उना दे केस कतल कार दते गए कारां बसां गड़ियां विच सफर कर दे सिखानों फड़ के सड़कां ते स्टेशना ते इंतजार विच खड़ियां फसादी ताड़ां दे हवाले कार दता गया स्टील प्लांटां विच काम कर दे सिखानों उना दे सह करमिया नहीं फड़ के बोईलरां विच सुट दता उना नू अग्गाला दती पुलस मू दुझे पासे कार लेंदी जां पीड नू हला शेरी दिंदी ते कई वारता नाल ही राड जांदी जित्थे सिखा थियार बंद हो अपनी राखी करन ली तियार सन उत्थे पुलस आके पीड दे पहुंचन तो पहला ही उना दे हथियार जब्त कार ले जांदी दिली दी डी टी सी वरगिया सरकारी ट्रांसपोर्ट सेवा दिया बसां फसादी पीडा नू सिख वसों वाले एक इलाके तो दुझे इलाके तक पहुंचन दिया रहिया तांकि उहो अपनी लुट मार जारी राख सकन कुछ होर ना तरमादे लोक सिखां दी मदद करन ते उना नू बचोना चोंदे सन पर उना नू फसादी पीड़ते पुलस दोमे ड्रातम का के परेकावदन दे सिर्फ गिंटी दे पले लोकां तो बिना जिना ने अपनी जानते खेड के अपने मासूम घुवांडियां दी मदद कीती सारा देश मूख दर्शक बनेया होया सी जिमें कि हो सिखां नार कीते जा रहे है वतीरे नाल सैमत सी मीडिया राही सरकार ने अफवाहां फैलाईया जिस नाल अगले तिन दिन दुरान सिखां खिलाफ हिंसा होर पड़ती जदो मनुख्य दिकार कारकुन नर्पक पत्तरकारां ते इमानदार सरकारी मुलाजमा ने मंतरियां तो इस बारे पुछया ता दस्या गया कि सरकार हाल ते काबू पौन दा यतन कार रही है पार्ती फौज जिसनो कुझ कु हिंदुआं दी खौती हत्तियामा लई पंजाब विच बड़े सुचजे टांगनाल ताइनात कर दता गया सी ओहो हुन देश पार विच हजारां सिखां दे कतले आम वेले किते दिसी तक नहीं जदो कतल दे आम अते खौफ नाक साड़ फूक दियां खबरां बाहर निकलन लगियां उदों फौज ताइनात कीती गई दिल्ली पुलस विच काम करन वारे सिखां नू बंद करके रख्या गया तांकि ओहो देश दी राजतानी विच हो रहे खून खराब बेन रोकन दी कोशिश ना कीता ता उने बड़ा बे रहम जवाब दिता जदो कोई वड़ा द्रक्त डिगदा है ता तरती थोड़ा बहुता हिल दी ही है खून खराब बे दे मोरी पुलस फौर्स ते सरकारी असरा नू ना सरफ दुद तो ते कराद दता गया सगो उना नू इनाम ते तरक्यां भी दत बाद दे किन्ने ही साला दुरान ते सत पड़तालियां कमिशना दे बावजूद किसे नू कोई सजा नहीं दिती गए दिल्ली कतले आम दे मुखदोशी, अरुन नहरू, कमलनात, सर्जन कुमार, जगदीश, टाइटलर, तर्मदास, शाष्ट्री, पजनलाल, हर्क्रिशनलाल, पवित, अर्जुन दास, ते ललत, माकन वर्गे, सार्या नू ही उना दी, प्यानक, पूमी का दो बाद भी, पार् सरकार दे करवाए इस खून खराबे विच पंजा हजारतों जादा सिख बेकार हो गए, ते अंदाजन वी हजार सिर्फ राजतानी विच ही मारे गए, जेड़ा इस हिंसा दा मुखतुरा सी, जे चंगी तरह जांच परताल करवाई जान दी ताए है, अंकडे होर वी जादा वद निकलने सां, सरकार ने मारे जानवालियां दी गिंटी बारे फिर चूट बोलेया, सरकारी अंकडे ते सरकार दी अपनी पाशा मताबक दिली दे सिख दंगियां दुरान 2733 सिख मारे गए, इह गालता सरकार ने कबूल ही नहीं कीती के किन्ने ही होर वड़े शैरा, सिख दे कतल होए सान, हरे आना, जिला रे वाडी दे, पिंड होंद चिलड विच अबाद सिख दे, सोडा दे सोडा परवार कतल कार दते गए, ते उना दे कारसार दते गए, एह वाक्या 27 सालां बाद मीडिये राही सामने आया, की पता इस वरगे किन्ने कू होर जल्म होए ह मोतां दी सरकारी गयंती ते असल आंकणयां दर्मियान फर्क अमरिका दे मन्ने पर मन्ने अखबार, क्रिशियन साइंस मोनीटर दी रिपोर्ड तों साफ जाहर हो जान्दा है 15 नवंबर 1984 नू इंडियन एक्सप्रेस दे पत्तरकार राहुल बेदी दी दिल्ली नेडले तर लोग पुरी इलाके दे कतले आम दी रिपोर्ट दे हवाले नाल बीबी एन वीवर ने लिखिया राहुल बेदी लिखदा है कि शुकरवार नू बाद दुपैर उहो तिर लोग पुरी पुरी पॉंचेया ता उत्थे दाखला बांद करी बैठे पुल्स वाले ने केहा कि कोई खास गल नहीं होई साब ठीक ठाक है हो साकदा है एक दो बंदे मारे गए हून बेदी ते दुझे पत्रकार ने बलॉक बत्ती दा रुख कीता ते देख्या कि मंदर नू जानवाली सडक कोई पंजाब उटता के लाशा नाल परीपई सी जो एक दुझी दे उत्ते चिनिया हुनिया सा सरकार ने खून खराबे नू सिख दंगिया दा ना दता एदा मकसद सी पंजाब विच हिंदूआ दे होए ते करवाए कतला दे बहाने सिख कतले आम नू जाइज ठहरोना जून जा नवंबर 1984 दे जवाब विच पंजाब विच किसे एक वी सिख ने बाहर निकल के हिंसा नहीं पढ़काई ते ना ही किसे हिंदू ते हमला कीता हालां कि उत्ते सिख बहुँ घंटी विचे सान नागरिक आजाब्दी लई सरगर्म जथे बंदी सिटिजन्स फोर डेमोक्रेसी ने कहा कि सिख ते ताहे गए एन्ने तशदद दे बावजूद पंजाब दे पिंडा विच वी फिरकु दंगे दी कोई एक वी कटना नहीं वापरी जिथे की हिंदूआ दी गंटी बहुत ही कर्ट है कलू कारा पंज सदियां पुराने सिख इतिहास दा शब्द है जिस तो मुराद अक्तियाचार दी सिखर वज्जों खून खराबा कतले आम जा सिखां दी नसल कुशीतों है एहे शब्द सिख चेतना दा आंग बंद चुका है सान 1776 विच पहला जा छोटा कलू कारा होया सी जदो लखपत राय ते या या खांदियां फौजा ने सत हजार सिखा नु मार दता सी ते तिन हजार कैद कार ले सान फिर उना नु लहौर लजा के बेरे मीनाल सडकां ते शरेयाम कतल कार दता गया सी सान 1772 विच दुजा जा वड़ा कलू कार वाप्रया जिस वित एहमद शा दुरानी अवदाली ने कुपर हीडे विच पैंती हजार सिख कतल कीते सान सान 1984 विच पारसरकार वलों कीती नसल कुशी नू तिजे कलू कारे दे ना नाल जाने जानदा है जिस दुरान मारे जानवाली सिखां दी गणती लग पग पहले दोमा कलू कारेयां दियां मौतां दी संख्यां दे बराबर आ बैठ दी है पर हाले वी सिखां लई दैशत दा दोर खतम नहीं सी होया नियू यू यॉक टाइम्स दी खबर मताबक दिली दे शर्नार थी कैंपां विच 7 नवंबर 1904 नू पच्ची हजार सिखां ने शर्न लई होई सी पार्ती ते विदेशी पतरकारां दे सरनार थी कैंपां विच दाखल होन ते मनाही है क्योंके इना विच काफी गिंती विच दुखी आरियां विद्वावा ते बच्चे शामलहान ओहो मर्दवी शामलहान जिननों अपनी जान बचोन ली अपने केस ते दाडियां कटवोन इन्ज रोमा दी बेदबी सिखां दी तार्मकरीट दी लंगना है ते गैरतमंद सिखां ली बहुत ही शरम सारी दा सबाब है दुनिया दी सबतों वड़ी जम्हूरियत दी राइता नी दिली दे नक्षे ते उकारी गई तिल्क विहार दी विद्वा कालोनी अजवी नवंबर 1984 दे कतले आम दी उस दरिंदगी दी दास्तान बियान कार दी है जो सिख विबिया ने अपने ते हंडाई बहुत सारे सिख अस रख्या दे पती ते बरबादी दे एहसास नाल इसकदर परेपैसान की उना दी वड़ी रूवी कर वापस जाननू नहीं सिखा दी बहुत सारे दा टबर दे जिया सने सारा कुझ ही लुट चुका सी हजारा ही बच्चे यतीम हो गई सान पंजाब सकार ने दिली ते होर थामा तो उजड के ओन वाले सिखां दे मुडव सेबे लई अपने बुहे खोल दते जस्वांतने ओन वाले महिने हिंसा दे मारे इना बद नसीबां दे मुडव सेबे विच मदद कारदियां गुजारे इने अखबार नविसा नार मिलके यतन कीते की उना दी एहे दुर्दशा इतिहासक दस्तावेज बने ते कतलो गारत दी एहे लहूपी जी दास्तान लोक चेतियां चों विसर ना जावे अजिसी एही किताब इत्थों तक ही पढ़ांगे इजाज़त देओ वाही गुर्जी का खालसा वाही गुर्जी की सत्य